Hello everyone, welcome to my channel. तो आज के इस वीडियो में मैं ट्राई करने जा रही हूँ एक नॉर्मल से notebook को एक्सपेंसिव एंड ब्यूटीफुल लुक देने की। एंड अच्छी बात यह है कि आप एक नॉर्मल से notebook को DIY करके अपने पर्सनल डायरी या जर्नलिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। So without wasting any more time, let's get started. First of all मैं इस notebook को वाइट कलर के पेपर से कवर कर ली हूँ ताकि हमें एक प्लान बेस मिल जाए एंड हमें DIY करने में इजी हो। फिर मैं ले रही हूँ colourful paper and pattern scissor के हेल्प से इसे स्क्वायर शेप में कट कर लेना है। एंड अगर आपके पास पैटर्न सीजर ना हो तो नॉर्मल सीजर से भी कट आउट कर सकते हैं। मैं यहाँ डिफरेंट डिफरेंट कलर के पेपर का यूज़ कर रही हूँ, आपके पास जो भी कलर अवेलेबल हो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। देखिए कितना ज़्यादा प्रीटी लग रहा है हमारा कलरफुल पेपर। अब one by one cut out किए गए पेपर में ग्लू लगा के notebook के बेस पे लगाते जाना है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। एंड हाँ, सबसे इम्पोर्टेंट, आप इस प्रोसेस को बेस के हाफ पार्ट तक ही कवर करना है, हाफ पार्ट तक प्लान ही रखना है। देखिए कितना ज़्यादा कलरफुल लग रहा है हमारा notebook. तो अब मैं बनाऊंगी हमारा प्यारा हनी बी। तो इसे बनाने के लिए हमें लेना है फॉर्म शीट, जो कि मेरे पास नहीं था तो मैं ग्लिटर शीट के ही बैक का पार्ट को यूज़ कर रही हूँ। तो फॉर्म शीट में हनी बी का शेप को ड्रॉ करके कट आउट कर लेना है एंड फटाफट से हनी बी का फेस भी बना लेना है। Then सारे पार्ट को एक एक करके जोड़ देना है। तो तैयार है हमारा क्यूट सा हनी बी। अब मैं ग्रीन कलर के फॉर्म शीट से ग्रास बनाना है। अगर आपको ग्रास बनाने में दिक्कत आती है तो पहले पेंसिल से स्केच कर लेना है, उसके बाद कट आउट करना है। अब ये ग्रास को हॉट ग्लू की हेल्प से नीचे के साइड में पेस्ट कर देना है एंड ग्रास के ऊपर हनी बी को लगा देना है। एंड फॉर्म शीट से ही एक छोटा सा फ्लावर बना लेना है। आप चाहें तो बहुत सारा फ्लावर भी बना सकते हैं। एंड हनी बी के आसपास में फ्लावर को लगा देना है। ऑलमोस्ट हमारा DIY complete हो चुका है, बट अपना नेम या और डिटेल्स इन ग्रास के ऊपर लिख सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ अपने चैनल का नाम लिख रही हूँ। फाइनली हमारा DIY handmade diary ready है। आपको यह आइडिया कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं एंड वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।